मेरे लिए ये जीवन मेरे लोगों को उनकी दिविता का अनुभव कराने और उसे व्यक्त करने में उनकी मदद करने में व्यतीत हो रहा है मेरी कामना है कि कम से कम एक बूद अध्यात्म की हर मानव के अंदर डाल सका सोच कर ताजुब होता है कि ये आध्यात्मिक और आलोक एक वाक्य उस विभूति के हैं जिसका धर्म और अध्यात्म के अलावा सभी सांसारिक मुल्यू से नाता था पाश्चात रंग में रंगे इस युवा विवसाई का जीवत तपस्वी या संत जैसा बिल्कुल नहीं था लेकिन विधी लेखों में तो कुछ और हीलखा था अतहक 23 सितंबर 1982 को मैसूर की चामुंडी पहाड़ियों पर विवसाईक मीटिंग में तल्लीन था कि अचानक इस युवा को कुछ आत्म बोध सा हुआ और तदकाल ही वो सब कुछ त्याक कर बन गया सदा के लिए सद्गुरु जग्गी मासुदे कुछ दिख बहिएंग ही वो और तदेवादा कुछ तद कीुछ जग्गीम पधाया तद्गुराटताई। कि श्टेष्वराय माध्यूण पहादेवार तद मत्दुदेपाया कुछ तर्द्दी पहादेवार तद्दी श्टेष्वराया तर्वेश्मराय सदाश्रिवार सरताशवा, स्धीष्पराय सरताशवा भादेवाय नमहा सत गुरु जग वासुदे जिसकी एक जलख पाने के लिए लाखों भग्त घंटों कतारों में खड़े रहते हैं उसके दर्शन पाकर भाव विभल होकर रूप अड़ते हैं हमने केवल कहानिया सुनी थी संतों के बारे में कि भाई ये करामकृष्ण पर्भम स्वा करते थे गौतम मुनी हुआ करते थे हम भी ऐसे ही महान संत के जीवन को नजदीक से जानने और समझने के लिए आप हुँचे तमिलनाडु राज्य के कोयमबटूर जिले में वेलियंगिरी परवत शक्खलाओं के मध्या नील गिरी वनों से घिरे एशा संस्कृती के संसार में क्रिशलिस के सार बाट ढरन के लिए रऄъ Bhag virtue अगर लास आप्ट정을 क ποिते के लिए ओम्यां से अिरे कुछ T इशा इशा धाई अक्षर का ये शब्द अपने आप में आलोक एक संसार है जिसकी रचना सद्गुरु श्री जग्गी वासुदेव ने मानव की सेवा और उसे परमपिता परमेश्वर के उस दिव्यस्वरूप से साक्षाकार कराने के लिए की है देखिए सद्गुरु की जो दिव्यता है उनकी जो उर्जा है उनकी कृपा है उसे तो शब्दों में बयाकरत पाना बहुत मुश्किल है मेरे लिए लेकिन सबसे बड़ी चीज जो मैंने उनसे सीखी है वो है मानवता कि कैसे एक मनुष्य के साथ रहा जाए कैसे एक मनुष्य के प्रती पूरी तरह से सिंसियर रहा जाए कि जब वो आपके साथ एक मनुष्य के रूप में है तो वो आपको ऐसी बाते नहीं पता रहे हैं जो किताबों में लिखी है सुनने में बड़ी अच्छी लगती है लेकिन ज़रा भी व्यभारिक नहीं है उनकी सिक्षा इतनी व्यभारिक है कि आपको पता है कि दिन प्रते दिन आपको जो समस्याएं आती है कैसे उनसे निप्टा जाए कैसे उनसे एक बाहर की राह पकड़ी जाए सबसे अलग सबसे जुदा इशा फाउंडेशन अपने आप में सनातन धर्म का अलग सा एक ऐसा संसार है जहां देश विदेशों के हजारों श्रत धालू अनूठे संद जग्गी वासुदेव जी के क्रिपा अंचल में इश क्रिपा प्राप्त करते हैं इशा फाउंडेशन सद्गुरू जग्गी वासुदेव द्वारा 1992 में स्थापित की गई थी ये कैसी लाब रहित संस्था है जो मानव सेवा के लिए पून तह समर्पित है अतह यहां से जुड़ने वाला प्रतियक व्यक्ति, स्वतही, दूसरे व्यक्ति को सामाजिक एवं आध्यात्मेक रूप से सबल बनाने में जुड़ जाता है इसी लिए ईशा अपने आप में एक सार्वभामिक संप्रदाय के रूप में विक्सित होकर जन सेवा कर रहा है हम जब ईशा के इस अध्वितिय संसार में घूम रहे थे तो हमारी नजर गई एक ओर जहां एक विशेश साधना चल रही थी ये बड़ा ही आलोकिक वकौतुहल पैदा कर देने वाला दृष्ष था निरदेह स्थल पर चल रही इस विधी कर्म पूजा के दौरान हमें जानकारी मिले कि ये काल भैरव की कर्मकांड साधना है जो किसी भी व्यक्ति विशेश के मृत्यों के बाद उसके परिजन द्वारा ब्रह्मलीन आत्मा की शांती के लिए करवाई जाती है हम बड़ी लंबी आत्रा के बाद यहां पहुचे थे जो काफी रोचक होने के साथ ठकान भरी भी थी अतहर हमने परिसर में स्थित इशा कॉटेज की तरफ रुख किया और अगली भूर का अंतिजार करने लगे इशा अश्रम की सुबह अपने आप में बड़ी सुहानी होती है दक्षन का कैलाश परवत कहे जाने वाली विलियंगारी परवत्षन खिलाओं की प्राकृतिक सुरम्यता इसमें चार चांद लगाती है नैसरगी सौंदर्य तो आप देख रहे हैं और इस तरह का सौंदर्य और जगा भी बहुत जगा है आपने भी देखा होगा लेकिन इससे ज़्यादा यहाँ पर जो शक्ती है जो हम महसूस कर सकते हैं यहाँ पर आकर जो एक खुलापन अंदर से हम महसूस कर सकते हैं यह इस जगा की बहुत ज़्यादा खासियत है मेरी हिसाब से सुबह पाँच बजे यहां की आध्यात्मिक दिन चर्या आरंब हो जाती है सर्व प्रथम गुरु वंदन किया जाता है ओमकारा साधना हौल में स्वामिगण उपस्थित श्रद्धालों के साथ सद्गुरु जग्गी वासुदेव जी का वंदन करते हैं जब जरूरत पड़ेगी वह आपको धक्का भी लगाएंगे तो आपको एक चपत भी लगाएंगे तो एक ऐसे गुरु हैं जो कोई भी रूप ले सकता है जो मेरी प्रगति के लिए जरूरी है तो उनका खुद का व्यक्तित वो वो परिस्थिते के इसाब से ढाल लेते हैं लेकिन उनकी करुणा उनकी कृपा और उनके स्वभाव में एक जो एक रूपता का सबको साथ लेने का जो भाव है वो बहुत ही अनोखा है गुरू वंदन के बाद अब समय है योग अभ्यास का अतहा संपून आश्रम योगमय हो जाता है जिसको जहां सहूलियत हो वो वही अपना दैनिक योग अभ्यास करता है जानकार स्वयम योग करते हैं और जो सीख रहे हैं वे अपने योग अचार्यों के निदिक्षन में योग करते हैं अभ्यास करते हैं The basic objective of the foundation has been to offer all dimensions of yoga in one place. When I say all dimensions of yoga, we do not see yoga as a simple exercise or as a means to health and well-being. There is nothing in human life we don't ascribe to a particular philosophy, a particular teaching or a particular kind of belief system. Offering yoga as a science of transformation, offering yoga as a science towards one's liberation is the basic objective of the foundation. जहां योगा भ्यास का ये स्वास्थ्य शाली प्रकल लगभग 6 से 6.5 बजे तक चलता है, वहीं दूसरी ओर मा लिंग भैर्वी मंदिर प्रांगण में श्रद्धालूओं की चहल पहल शुरू हो जाती है. अतहा हम भी बढ़ चले मा आदिशक्ती के स्वारूप लिंग भैर्वी मंदिर की ओर, जहां समय हो चला है मा के दैनिक आर्तिवंदन का. महिला पुजारी विश्व में अनूठे और एक मात्र लिंग स्वारूप मा शक्ती के इस दिव्य विग्रह का विशेश प्रकार की सामग्री द्वारा श्रिंगार कर रही हैं. अब प्रारंब होती है मा की मंगल आर्ति. अब प्रावना महा शक्ति रूपे इवं समर्वर्ण। अब प्रावना महा शक्ति रूपे ने विख्यां। सुख सम्रिद्धी स्वरूपनी, मा लिंग भैरवी, एक ज्वालामाई, शक्ति शाली और जीवंत देवी के अनोखे रूप में यहां विराजती हैं। हमें यहां अभी पता चला है कि आज पूर्णिमा है और संध्याकाल में यहां मा लिंग भैरवी की विशेश सवारी निकाली जाती है। जिसमें मा के दिव्य विग्रह को भगवान भूलेनाथ के जीवंत ध्यान लिंगम स्थान पर ले जाकर आराधना होती है। अतह हम भी आपके साथ साइकाल में होने वाली इस विशेश साधना की साक्षी बनेंगे। दिन निकलन के साथ साथ यहां विश्व के कोने कोने से आने वाले इश्ट धालवों की गहमा गहमी बढ़ जाती है। सद्गुरु जग्गी वासुदेव महराज द्वारा वर्जों की साधना और तपस्या के परिनाम स्वरूब बसा है ये ईशा संसार। जहांके कण कण को सद्गुरु ने ईश्मय बनाने के लिए उस प्रत्येक विधी को अपनाया है जो वेद पुराणों और सनातन धर्म का हिस्सा है। आने वाले श्रद्धालवों को एश संस्कृती के अनुसार विधिवत रूप से दर्शन, पूजन एवं आत्मध्यान कराया जाता है। कने को अपने होता है कि अविवेगी अवार दिवर दूशन, कोईको अछिवेटे रुवेरा है। बढ dez alert now how to है, से गिवेवेरेयन, वे बन्ना एंवेटे हैं शीकि रुषाय हैं बनिया ऐटिर दिवएे व毁वन. चलिए हम सब मिलकर सद्गुरू जग्गी वासुदेव के इस इश कृपाधाम इशा फाउंडेशन के धार्मिक कल्पों का हिस्सा बने लेकिन उसके लिए हमारे दर्शकों को अगले सब्तहा तक का इंतिजार करना होगा अगले शनिवार को हम आपको दिखाएंगे पावन तीर्थ कुंड में अवस्थित ठोस पारदरस लिंगम के स्पर्श से पवित्र होकर कैसे करते हैं जीवन्त ध्यान लिंगम की साधना साथ ही नज़र डालेंगे सद्गुरु श्री जग्य वासुदेव के ईशा फाउंडेशन के अंतरगत चल रहे शिक्षा, कला वा मानव सेवा के विबिन प्रकल्पों और विशेश ईश साधनाओं पर बने रहिए आस्था के साथ इस शद्वार भोले नाथ का जीवन्त ध्यान लिंगम आदिश शक्ति का लिंग भैरवी स्वरूप सबसे अलब सबसे जुदा सद्गुरु जग्य वासुदेव संत परंपरा भारत वर्ष की शरिवार रात साही नौबचे सिर्फ आस्था चैनल पर